हेलो दोस्तों वेल्कम बैक टो आवर चैनल आज मैं आप सबको बताने वाले हूँ कि अगर आपने आज तक कभी भी नारी की सब्जी ट्राई नहीं किया है कभी नहीं खाया है और आप इस तरह से मैंने बनाए इस तरह से बनाकर देखेंगे तो आप खाना बिल्कुल नहीं ब हाले के लिए यहां पर मैंने तनारी अछे शर्पर डाउन अहीं घ्राई के लिए यह बनाना जा रही थी तो यहां पर इस तरहीं होगी एप को पहले अच्छे से faisait दृ लेना है और से साफ कर लेना ची तरीके से कि वार्ध हमें इसमें कूच ज्यादा तोड़ना नहीं और करना ही इसे पूरा काटना है पस इसकी इतनी सी पत्तिया निकाल वाह से नहीं करना है बस ह ह writes ऍसτιल्क् satisf पर के से इसमें जितनी भी हैं आप पहले घटा कर लीजे इने इसके बाद हम इसके करें गे तो इस तरीके से मैंने पहले इसका पूरा इतना चोटा सा बैंद्ल बना लि करेंगे और इससे जह हम कट करें तो यादरी से चोड़ी-चोटे पीसों में कट करना है मतलब इस तरीके ऐसे देख सकते कितने प्रॉपर तरीके से कट तो इसी तरह आपको सारी नारी को काट लेना है इस तरीके से और इसे हमने पहले दूलिया था तो इसे हम बाद में बिल्कुल नहीं दूलेंगे इसे इस तरीके सापको कट कर लेना है छोटे पीसे में फिर हम चड़ाएंगे कढ़ाय और इसमें डालेंगे और कड़ाई अगर लोही की हो तो बहुत अच्छा होगा क्योंकि इसमें जो टेस्ट है वो काफी अच्छा था है उसके बाद यहां पर मैं एक चमज पूरा जीरा डाल रही हूं और यहां पर मैं दो प्याज कटर कर रही हूं हैं चोड़ी छोड़ी प्यास है तो यहां पर मैं आपको बड़ा प्यास ले तो आप एक ही लिक penned प्याश को अच्छी तरीके से पका लेना है मैं जब तक इसमें कलर ब्राउन कलर कर ना आ जाए हमें से ज्यादा ब्राउन नहीं करना है क्योंकि हम इसमें और भी समाना भी एड़ करेंगे उसके बाद मैं हाँ पर एड़ करनी हो जिंजर गार्ली का पेस्ट या यहां पर जो म 11 कि डाल दिए उसके बाद यहां पर मैं डाल रही हु आधी चम्मज का ृदब यहां पर मैं चोटी चप्सकर कर रहे हुं यह देख सकते हैं यह दे इस mondo जाल हें एक चमज धनिया फिर अपने स्वाथ की अनुसार नम्फ़ नमक लारो यहां पर मैंने 1 टेवल स्पून नमक डाला है और यहां मैं छोटी चम्मच का इस्तमाल कर रहे हूं तो आप अपनी स्पून के साफ से आप मसालियो को आड़ कर सकते हैं तो इसके बाद यहां पर मैंने हिंग डाल दी है आधी चम्मच इसे मिक्स कर देंगे और पाश मिट तक बेसन डालने से क्या होता है जो नारी का जो ट्रेक्शर होता है काफी जादा अच्छा हो जाता है इसे डालने के बाद ना जो नारी का जो होती है ना वो काफी जादा सॉफ्ट बनती हो और काफी जारा खरी खरी हो जाती है इसे खान में बहुत अच्छा लगता है तो यहा मेडियम फ्लिम पर करके पकाएंगी ज़्यादे में मिक्स नहीं करना है वो आविसली बाद में हो जाएगी इसके बाद एक लेट से यसे 10 मिट के लिए ढग देना है आपको पांसे 10 मिट के लिए अब देख सकते हैं कि यहां पर मैंने पांट से शे मिनट बाद खुला है तो जो नारी थी वो काफ़े आछी तरीके से मिक्स हो चुकी है और मसाले में काफ़े आपस में मिक्स हो गए और यह काफ़े अच्छी देख रहे है को इंची हा रही है जब आपको लगए कि अच्छी तरीके से बग चुकी है तो अब इसे हाई फ्लेम पे कर देंगे और मैं यहाँ पर इसे हाई फ्लेम पर करके पका रही हो दो मिनेट के लिए सिर्फ उसर ज्यादा नहीं वर नहीं जल जाएगी तो यह ready हो चुकी यह खाने के लिए तो चले मैं आपको सर्फ करके दिखाते हूँ कि कैसी बनी है यह तो आप सुबह का नाश्ता बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं इसके साथ क्योंकि नारी के सबजी खाने में बहुत अच्छी लगती आपका अगर आपने अभी तक ट्र से रिलेटेड वीडियोज और आती रहेंगी और आपके टेस्ट के रिलेटेड सारी वीडियोज में अपलोड करती रहोंगी तो ऐसा ही अपने प्यार दीजिएगा और ये इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बतायेगा क्या आपने अभी तक नारी की सब दिखाई है या बादे बिनें